जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, चाइना के साथ टेंशन के दरमियान हर एक देश को अपना हथियार के जखीरे को मजबूत करने का जरूरत है, चाहे वो इंडिया हो, Japan हो या अमेरिका। और ऐसे ही सिचुएशन के बीच में Japan को मिला अपना सबसे बेहतरीन और एडवांस तरीन supersonic antiship cruise missile ASM-3। हाल ही में जब से चाइना द्वारा महामारी का फायदा उठाते हुए South China Sea, East China Sea और इंडो पैसिफिक रीजन में अपना दबदबा बढ़ाने का कोशिश किया जा रहा है, तब से Japan चाइना से अपने आप को सिक्योर करने के लिए और चाइना के एग्रेशन के सामने अपने आप को तैयार करने के लिए हर तरीके का प्रस्तुति ले रहा है, चाहे अमेरिका के साथ गठबंधन हो या भारत के साथ नेवल एक्सरसाइज हो। हाल ही में Japan की तरफ से 105 F-35 aircraft खरीदने का बात भी कहा गया, पर इन दुनिया के सबसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट के तुलना में भी Japan के लिए ये नया मिसाइल ज्यादा कारगर और एक ब्रह्मास्त्र साबित हो सकता है, क्योंकि खाली ये एक supersonic missile नहीं बल्कि इतना घातक मिसाइल है कि ये समुद्र के अंदर चाइना के किसी भी जहाज को डुबा सकता है। Japan का ये मिसाइल मित्सुबिशी कंपनी की तरफ से बनाया गया है और ये मिसाइल को ASM-1 और ASM-2 के अपग्रेडेड वर्जन के रूप से जाना जाता है। दोस्तों, इन हथियारों के डेवलपमेंट हिस्ट्री को जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि पांच साल के कम समय के दरमियान ही Japan द्वारा इन मिसाइलों के दो अलग अलग वेरिएंट को डेवलप कर लिया गया। 2015 में Japan के Ministry of Defense की तरफ से XASM-3 नामक इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था, लेकिन 2016 में इसे पहली बार परीक्षण किया गया। 2016 में ही इन मिसाइलों को Japan के F-2 फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब अमेरिका के F-16 के तर्ज पर Japan के द्वारा बनाया हुआ फाइटर एयरक्राफ्टों में डिप्लॉय करने का बात किया गया था और 2017 में ही फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा इन मिसाइलों को दाग के सक्सेसफुल ये भी परीक्षण किया गया कि इन मिसाइलों को आसानी से फाइटर एयरक्राफ्टों में भी डिप्लॉय किया जा सकता है। दोस्तों, फाइटर एयरक्राफ्टों के साथ ऐसा एंटीशिप क्रूज मिसाइल इसीलिए भी घातक होता है क्योंकि इससे मिसाइलों का पहुंच काफी गुना बढ़ जाता है। डिफेंस मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इन मिसाइलों को जो पहले वेरिएंट में डेवलप किया गया था उसका रेंज 150 से 200 किलोमीटर है और स्पीड करीबन माक 3 है। मिसाइलों में घातक तरीन एक्सप्लोजिव का इस्तेमाल किया गया है जो किसी भी तरीके का जहाज के आर्मर को भेद भी सकता है और इतना घातक है कि एक ही बार में एयरक्राफ्ट कैरियर और बैटलशिप जैसे बड़े जहाजों को डुबा सकता है। दोस्तों, 2019 में Japan की तरफ से इन मिसाइलों को एक नया अपग्रेडेशन प्रोग्राम के तहत फिर से एक बार रिसर्च में लाया गया और तब ये इरादा किया गया कि मिसाइल में साइजों में कोई भी तब्दील ना करके मिसाइलों का रेंज को बढ़ाया जाए। 2020 के शुरुआती समय में डिफेंस बजट में इसे लेके एक आवंटन भी किया गया था और उसी पैसे का इस्तेमाल करके अब सुनने को आ रहा है कि Japan द्वारा इन मिसाइलों के 400 किलोमीटर रेंज का वेरिएंट को भी डेवलप कर लिया गया है। दोस्तों, Japan के बेड़े में 400 किलोमीटर रेंज का ASM-3 missile शामिल होना चाइना के लिए एक घातक बात इसीलिए भी है क्योंकि चाइना हाल ही के दिनों में जिस तरीके से साउथ चाइना सी के अंदर अपने नेवल दबदबे को बढ़ा रहा है उसे ये मिसाइल आसानी से काउंटर भी कर पाएगा। दोस्तों, चाइना और Japan के बीच में संकाकू आइलैंड को लेके एक विवाद भी है जिसे दोनों देश के तरफ से ही एक सेंसिटिव मुद्दा माना जाता है। जहां पे संकाकू आइलैंड Japan का एक टेरिटरी है, वहीं पे चाइना द्वारा बीते कुछ सालों से इस आइलैंड को अपना टेरिटरी के हिसाब से क्लेम किया जाता है। वैसे अगर देखें तो ये एक निर्जन आइलैंड है और यहाँ पे कोई भी लोग नहीं रहता, लेकिन ये आइलैंड Japan के लिए इसीलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये Japan के मैरीटाइम बाउंड्री को काफी गुना बढ़ा देता है और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन इससे Japan का बढ़ जाता है। और चाइना के लिए ये आइलैंड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बढ़ाने के साथ साथ ईस्ट चाइना सी के अंदर एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन बन सकता है। जिस तरीके से चाइना द्वारा समुद्र के अंदर आर्टिफिशियल आइलैंडों का क्रिएशन किया जा रहा है, उसके लिए संकाकू आइलैंड चाइना के स्ट्रेटेजिक रोल में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। और चाइना यही स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को कंप्लीट करने के लिए दूसरे देशों के जगह को हथियाने का कोशिश कर रहा है। चाइना का एग्रेशन बढ़ने के बाद से ही Japan द्वारा साफ कर दिया गया था कि Japan अब किसी भी देश के भरोसे नहीं रहेगा, बल्कि खुद के बलबूते पे ही चाइना को चुनौती देने के लिए अपना प्रस्तुति को आगे बढ़ाएगा। और ऐसे ही एक रणनीति के तहत इन मिसाइलों को डेवलप किया गया। और अब सुनने को आ रहा है कि Japan द्वारा जो अमेरिका से एफ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है, उनमें भी इन मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा पाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के पास जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसे इन मिसाइलों से भी ज्यादा घातक माना जाता है, क्योंकि ये खाली एक supersonic missile नहीं बल्कि मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है और इसका एक्यूरेसी Japan के मिसाइलों के तुलना में भी ज्यादा है। पर Japan का ASM-3 missile अगर चाइना के लिए इतना घातक साबित हो सकता है तो सोचिए भारत का ब्रह्मोस मिसाइल चाइना के खिलाफ कितना घातक है। तो दोस्तों, ऐसे ही घटनाओं को देख के मुझे लग रहा है कि अब भारत को भी इस एरिया के अंदर अपने इंटरेस्ट को बढ़ाना चाहिए और खाली Japan नहीं बल्कि चाइना के खिलाफ बाकी देशों को भी प्रस्तुत होना चाहिए। और ऐसे प्रस्तुति के लिए अगर भारत की तरफ से भी कुछ भागीदारी हासिल करना संभव होता है तो भारत को भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए। एग्जाम्पल के रूप में ब्रह्मोस मिसाइल का सप्लाई को देख ले कि अगर भारत की तरफ से फिलीपीन और वियतनाम और इंडोनेशिया जैसे देशों को इन मिसाइलों को दिया जाता है तो आप सोच सकते होंगे कि एक तरफ Japan, दूसरी तरफ इन देशों के हाथ में supersonic missile चाइना के लिए कितना घातक साबित हो सकता है। और Chinese Navy जिस तरीके से साउथ चाइना सी और ईस्ट चाइना सी के अंदर दंदनाते घूम रहा है, उसे किस तरीके से काउंटर किया जा सकता है। तो कुल मिला के मुझे भी लगता है कि Japan की तरफ से बनाया हुआ हथियार चाइना के खिलाफ Japan का ब्रह्मास्त्र बन सकता है और भारत का ब्रह्मोस जो ऑलरेडी ब्रह्मास्त्र के जैसे ही सुनाई देता है, इसे भी अब वियतनाम और फिलीपीन जैसे देशों के लिए ब्रह्मास्त्र बना देना चाहिए। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहाँ तक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।